यूटूब चैनल अद्वुत सब्दबार पर उपस्थित समस्त सब्सक्राइबर बंदुओं, स्रोताओं और भक्तों आप सभी का यूटूब चैनल अद्वुत सब्दबार पर एक बार फेट से स्वागत और हादिक अवननदन है हे भक्तों आज मैं आपको बताऊँगा कि ऐसा पुत्र कौन हुए था जिसने अपने पिता को निगल लिया अपने पेट में रख लिया पिता को इसके लिए जो हमें कमेंट आया है वह कमेंट आया है बेद प्रकास प्रजापत जी का और बेद प्रकास प्रजापत जी लिखते हैं बेटा ने बाप को खायो गटना है किस काल की और वह पता कौन था और वह पत्र कौन था तो आईए वक्तों आज जानते हैं कि किस पुत्र ने अपने पिता को खा लिया, पेट में रख लिया, तो इस काहानी को जानने के लिए सीधे चलते हैं अपने वीडियोज बर स्रश्टे के प्रारम में जब भगवान, सुर्य देव और उनकी पतनी संग्या की छाया से एक पुत्र का जन्म हुआ था और उस पुत्र का नाम था सनी देव, अर्था सनी देव थे वो छाया और भगवान सुर्य देव के पुत्र थे जन्म से ही बड़े ही विक्राल और दुष्ट प्रकर्ती वाले थे हमेशा देंड देने की ही सोचा करते थे तो हे बक्तो एक समय जब देवी चाया अपने मूल संग्या में बिलीन हो गई जो संग्या थी संग्या की चाया थी उसी के गर्व से जन्म था सनी देव का और उसमें बिलीन हो गई तो सनी देव ने समझा कि मेरे पितासरी सुरे देव ने ही मेरी माता को सुरे लोग से निस्कासित किया है हे वक्तों सनी देव इसके लिए भगवान सुरे देव से नाराज होकर उन्हें प्रतारित करने लगे और सूरे देव से कहने लगे कि आपने ही मेरी माता को सूरे लोग से निस्कासित किया है और दोनों में तक्रार बढ़ने लगी हे वक्तों ये गड़ना उस समय की और है जब हनुमान जी भगवान सूरे देव के यहां सिक्षा ग्रेड कर रहे थी बाल सरूप में थे हनुमान जी तो सनी देव ने क्रोधे तो करके अपने पिता सूरे देव को युद्ध के लिए ललका रहा और उसने सोचा कि मैं आज सूरे देव का अस्तित भी समाप्त कर दूँगा और उन्होंने इसके लिए गरुड देव को भी अपने पक्ष में ले लिया गरुड को अपना मित्र बना लिया सनी देव ने और भगवान सूरे देव से युद्ध करने के लिए आ गए युद्ध के मैदान में हे भक्तों सनी देव और सूरे देव दोनों पिता पुत्र थी दोनों में ही बड़ा भहिंकर युद्ध हुआ समस्त देरता और पूरी स्रष्टी में हाहा कार मच गया दो परम सक्तियां, दो महन सक्तियां आपस में युद्ध कर रही थी हे वक्तों, सनी देव की हट थी कि मेरी माता च्छाया को बापिस लाया जाए और इस संग्या को यहां से सुर्य लोग से निस्कासित किया जाए युद्ध का पैणाम धीरे धीरे बदलने लगा और भगवान सुर्य देव की हार होने लगे सनी देव सुर्य देव पर भारी पढ़ने लगे और अंतते सुर्य देव को उन्होंने निगल लिया रख गए अपने पेट में और सुर्य देव को निगल करके पाताल लोग को समुद्र की बिशाल गहराईयों में जाकर किछिप गए गरुड ने भी उनका साथ दिया था इसमें और तीनों लोगों में हाहाकार मच गया अंधेरा ही अंधेरा चाक्छा गया जो सुर्य देव समस्त्र लोगों को प्रकासित करता है आज स्वयम अंधेरे गर्त में चला गया हे भक्तों समय बड़ा बलबान होता है सनी देव हे भक्तो इस तरीके से भगवान सूर्य देव को उसी का पोत्र सनी देव निगल गया तो भाई बेद प्रकास जी आपने बाप और बेटा का नाम पूछा था तो बाप तो हुए सूर्य देव और पोत्र हुए सनी देव सनी देव को सनी देव ने भगवान सूर्य देव को नि इसी वीडियो में और उस comment में आया था पिता पुत्र के पेट में करशे लिआ उठाए तीन लोक के नाथ के दिन उठ फेरा खाएं, और थात पिता था वो पुत्र के पेट में था तो ऐसा पिता कौन था जिसको उसके पुत्र ने निगल लिया तो भगवान सूर्यदेव थी ह पहले भक्तो जब सुर्य देव को लेकर के सनी देव पाताल की गहराईयों में समुद्र में जा छिपा तो उस समय हनुमान जी ने सोचा कि मेरे गुरु देव को उन्ही का पोत्र शनी देव पाताल लोक में ले गया है और समस्त देवताओं ने हनुमान जी से आग्रह किया ही बजरंग बली आप ही भगवान सुर्य देव को मुक्त करा सकते हैं और इस पर स्वैम हनमान जी भगवान सुर्य देव को खोचते हुए पाताल लोक पहुच जाते हैं समुद्र की गहराईयों में पहुच जाते हैं और वहां जाकर के उन्होंने सनी देव को युद्ध के ल तो मेरे गुर्देब भी इनके पेट के अंदर हैं उनके प्राण भी संकट में आ जाएंगी इसलिए हनमान जी ने सुक्ष्मर रूप धारण किया और शनी के पेट के अंदर घुस गई और वहां से अपनी बिद्या और शक्ती की ताकत पर सुर्यदेव को बाहर लेकर के आई हे वक्तो इस तरीके से हनमान जी ने अपने गुरू सुर्यदेव को उसके पुत्र शनी के पेट से बाहर निकाला और उसी समय उधर क्या होता है देवी संग्या भी आत्म दहा कर रही थी परंतु उनकी जो छाया थी वह उनके सरीर से निकल करके अपने पुत्र सनी के पास आई और सनी से बोली पुत्र तु ये क्या कर रहा है तो सनी बोला माता तुम कहां चली गई थी और अब मुझे छोड़ कर कभी मत जाना तो इस पर छाया बोली कि पुत्र तु श्वयम ऐसा कर रहा है कि जब देवी संग्या का अस्तित्व नहीं रहेगा उसी को सूरे लोग से निस्कासित करना चाता है तो मेरा अस्तित्व भी संभब नहीं है आप सोचिए कि बिना प्राणी के कभी भी छाया का अस्तित्व नहीं होता इसलिए हे पोत्र शनी देव मैं देवी संग्या की छाया हूँ और मेरे ही गर्ब से तुम्हारा जन्म है तो इस प्रकार से तब संभ देवी संग्या से आकर के छमा याचना करते हैं और बाद में भगवान सूरे देव से भी छमा मांगते हैं तो यह कथा इस तरीके से थी और हनमान जी ने अपने गुरू को सनी के बंदन से मुक्त कराया था तो भक्तो इस कथा में मैंने आपको बताया कि ऐसा पत्र कौन था जिसने अपने पता को पेट में रख लिया निगल गए अपने पता को तो पता का नाम सूर्य देव है पत्र कार से देवी छाया के समझाने पर सनी देव की समझ में आ गई सनी देव सोचने लगे कि मैंने बड़ा अनर्थ कर दिया और वह भगवान सूर्य देव और बजरंग वली के साथ देवी संग्या के पास आया और सनी देव ने देवी संग्या से छमा याचना की और भगवान सुर्य देव से भी छमा याचना की तो भकतो इस प्रकार से वह पिता सुर्य देव थे जिनको पुत्र ने निगर लिया था और ये कथा अब बहुत बड़ी हो जाएगी मैं इसलिए अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ जय हिंद जय भारत